तो भाई साहब 10,000, 20,000 और 30,000 की लोन एप्लीकेशन का वीडियो तो हमने अपने चैनल पे बहुत सारा बना लिया है। अब मुझे ये नहीं लगता है कि अगर हमें गवर्नमेंट ही 5 लाख 6 लाख रुपए का लोन प्रोवाइड कर रहा है और यहाँ पे कुछ ऐसा लोन, जैसे कि सबसे पहले आप मेरा स्क्रीन देखो, फिर इसके ऊपर हम एक बार डिस्कस करेंगे। अभी आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई दे रहा है जहां पे दोस्तों आपको 6 लाख रुपए का जो लोन है वो हमें गवर्नमेंट के द्वारा मिल रहा है और इस लोन के ऊपर हमें 1.5 लाख रुपए का सब्सिडी मिल रहा है। मतलब भाई साहब 6 लाख का लोन मिलेगा और 1.5 लाख का सब्सिडी मिलेगा। और ये जो लोन हमें मिल रहा है यहाँ पे 6 लाख रुपए जो आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये आपको 15 साल के लिए मिल रहा है। मतलब 6 लाख रुपए में आप 1.5 लाख रुपए सब्सिडी निकाल दीजिए और बाकी जो पैसा बचा है उसको आपको 15 साल में रिटर्न करना है। और सबसे बड़ी बात भाई साहब, ये जो स्कीम है डायरेक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आया हुआ स्कीम है और इस स्कीम के अंदर आप घर बैठे ही लोन अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप ये क्लिप देखिए।
साथियों, एक ऐसी योजना है जिसमें आपको ब्याज से पूरी तरह से मुक्ति भी मिल सकती है। हर जरूरतमंद को इस योजना के बारे में सब कुछ अच्छी बातें अच्छी तरह पता होनी चाहिए, तभी तो हमारा गरीब भाई बहन उसका फायदा उठा पाएगा।
तो अभी आपने जो देखा है गवर्नमेंट की तरफ से भाई साहब एक नहीं बल्कि हजारों ऐसे स्कीमें चलाई जाती है जो हमें पता तक नहीं होता है। और ये जो स्कीम है वो हमारे पास पहुंचते पहुंचते ये जो स्कीम है वो खत्म हो जाती है और बहुत सारे लोग को स्कीम के बारे में पता नहीं होता है और यहाँ पे वो स्कीम का लाभ नहीं उठा पाते हैं। तो देखो इस वीडियो के अंदर मैं आपको pmegp loan के बारे में बताने वाले हैं। बेसिकली ये prime minister employment generation programme के तहत यहाँ पे आपको लोन बांटा जा रहा है। तो अगर आपको भी कोई अच्छा काम करना है या फिर कोई काम चालू करना है या फिर आपको कुछ नया करना है तो गवर्नमेंट की तरफ से आप लोन ले सकते हैं। और अभी तक जो आप 10,000, 20,000, 50,000 ऐसे लोन एप्लीकेशन के ऊपर ट्राई कर रहे थे तो अभी रुक जाइए, क्योंकि ये वीडियो देख लीजिए और इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक एक स्टेप के बारे में डिस्कशन किया हूं। तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप एक स्टेप भी यहाँ पे मिस करते हैं तो यहाँ पे जो आपका लोन की एप्लीकेशन है या फिर लोन जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे आपका एप्लीकेशन मिस हो सकता है और यहाँ पे आपका लोन का जो एप्लीकेशन है उसे रिजेक्ट किया जा सकता है। तो इस वीडियो के अंदर हमने ब्रीफ के अंदर ये वीडियो तैयार किया है और इस वीडियो में मैं आपको इस लोन स्कीम के बारे में शुरू से लेकर आखिरी तक का प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए फिर फटाफट से कार्यक्रम स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखिए लोन अप्लाई करने के लिए बेसिकली आपको जन समर्थ गूगल पे लिख के आप सर्च करेंगे या फिर आप हमारे जो वीडियो देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने आपको लिंक प्रोवाइड किया है, एक बार आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो अभी यहाँ पे आप ये जो वेबसाइट देख रहे हैं इसके अंदर आपको 12 टोटल स्कीम है, 5 लोन की कैटेगरीज है और 200 प्लस यहाँ पे लेंडर जो है वो आपको लोन बांटते हैं। यहाँ पे ये ऑफिशियल गवर्नमेंट का जो वेबसाइट है इसके अंदर आपको अलग अलग प्रकार के लोन मिलते हैं, जैसे कि एजुकेशन लोन, एग्री लोन जैसे कि किसान क्रेडिट अगर आप खेती बाड़ी के लिए लेना चाहते हैं, agri infrastructure loan, business activity loan और यहाँ पे एक लाइवलीहुड लोन का भी ऑप्शन आपको बताया गया है। तो देखो यहाँ पे जो हम लोन अप्लाई करने वाले हैं वो सिंपली बिजनेस एक्टिविटी लोन के अंदर हम अप्लाई करने वाले हैं। तो इससे पहले यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी है कि वाकई में क्या आप लोन के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है। अब देखो यहाँ पे जैसे ही आप लोन के लिए अप्लाई करते हो बेसिकली यहाँ पे आपको 4 कैटेगरी बनाया गया है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो एक स्टेप भी अगर आप मिस करते हो तो यहाँ पे आपका लोन एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हो सकता है। तो देखो यहाँ पे हैंडलूम वेवर का है, उसके बाद मैनुअल स्कैवेंजर का है, स्ट्रीट वेंडर का है और एक बिजनेस लोन का भी कैटेगरी बनाया गया है।
तो जो लोग मान लो अपने हाथ से कढ़ाई बुनाई का काम करते हैं उनके लिए भी है, और जो स्ट्रीट वेंडर है जो कि रेडी लगाना, ठेला लगाना, वो लोग के लिए भी यहाँ पे लोन का ऑप्शन है। और एक है अदर बिजनेस लोन, सिंपली हम इस पे क्लिक करेंगे और इसी के अंदर यहाँ पे हम लोन अप्लाई करने वाले हैं। अब देखो जैसे ही आप अप्लाई करते हो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपसे बिजनेस एक्टिविटी का ऑप्शन है, जहाँ पे आपसे ये पूछा जाता है कि आपका ये जो बिजनेस आप करने वाले हो या फिर जिसके लिए आप लोन ले रहे हो ये काम नया है या फिर पुराना है। तो देखो मैं आपको ये चीज क्लियर कर दूं कि यहाँ पे अगर आप एग्जिस्टिंग सेलेक्ट करते हो तो भाई साहब पूरा मामला ही बदल जाएगा, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पे हम न्यू काम स्टार्ट करना चाहते हैं गवर्नमेंट से लोन लेके, तो यहाँ पे हम न्यू सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे यहाँ पे आपसे ये पूछा जाता है कि क्या आप 8वीं क्लास पास हो, तो अगर आप पास हो तो यहाँ पे आप यस करोगे। उसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से आने वाले एक ईडीपी ट्रेनिंग के बारे में आपसे बताया गया है। बेसिकली ईडीपी ट्रेनिंग अगर आपने किया होगा तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, बाकी आप नो यहाँ पे कर सकते हैं। अब देखो ईडीपी ट्रेनिंग के अंदर आपको कोई नहीं बताया है कि इससे फायदे और नुकसान क्या है। तो अगर आपने ईडीपी का जो ट्रेनिंग है वो किया होगा तो इसके ऊपर आपको 35% का सब्सिडी मिलेगा, अगर नहीं किया होगा तो फिर आपको 25% का सब्सिडी यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपका किस टाइप का बिजनेस है, कोई चीज का आप मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हो या फिर बिजनेस या फिर सर्विस देने वाले हो, या फिर अगर आप ट्रेडिंग का काम कर रहे हो उसके लिए भी यहाँ पे आपको लोन का ऑप्शन दिया गया है। तो सिंपली यहाँ पे हमारा बिजनेस और सर्विसेज रहेगा। ईडीपी का ट्रेनिंग हमने नहीं किया है, यहाँ पे हम नो करेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम नीचे नेक्स्ट कर देंगे। अब देखो यहाँ पे आपसे ये पूछा जाता है कि जेंडर में आप मेल हो या फिर फीमेल हो, जो भी होगा आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे। और उसके नीचे यहाँ पे आपको एक सोशल कैटेगरी भी बताना है कि आप जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी है या फिर आप माइनॉरिटी कैटेगरी के अंदर आते हैं। अब देखो अगर आप जनरल सेलेक्ट करते हो भाई साहब तो यहाँ पे आपको कोई भी सब्सिडी नहीं मिलेगा, वैसे भी जनरल वालों को आदत लग चुका होगा। उसके बाद अगर आप ओबीसी, एससी एसटी हो या फिर माइनॉरिटी हो, इसके अंदर आपको सब्सिडी दिया जाएगा। तो यहाँ पे हम ओबीसी सेलेक्ट करते हैं। उसके नीचे यहाँ पे आपसे ये पूछा जाता है कि आप फिजिकली हैंडीकैपेड पर्सन हो, तो अगर आप हो तो यहाँ पे आप यस कर सकते हो, नहीं हो आप नो करोगे। उसके बाद आपसे नीचे ये पूछा जाता है कि आप उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या फिर अंडमान निकोबार के निवासी हैं, तो अगर आप हैं तो यहाँ पे यस कर सकते हैं, नहीं है तो नो कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे इसलिए पूछा जा रहा है कि अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट करते हो, अगर आप यहाँ का निवासी बताते हो तो लोन लेना आपका थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका जो लोकेशन है वो अर्बन है या फिर रूरल है, आपको ये यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एप्लीकेंट बेनिफिशियरी का ऑप्शन है, जिसके अंदर इंडिविजुअल, नॉन इंडिविजुअल। तो यहाँ पे अगर आप इंडिविजुअल के लिए लोन अप्लाई कर रहे हो तो इंडिविजुअल सेलेक्ट करना। और उसके नीचे यहाँ पे आपको एक बात अच्छे से समझना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे जो भी आप काम शुरुआत करने वाले हो उसके अंदर आपको इनिशियल कॉस्ट कितना लगने वाला है, मतलब कितना का काम होगा। तो बेसिकली यहाँ पे जो हम काम स्टार्ट करेंगे, मान लो हम 10 लाख रुपए का काम स्टार्ट कर रहे हैं। इसके बाद आपसे ये पूछा जा रहा है कि यहाँ पे जो आप काम कर रहे हो इसके अंदर पहले से आपके पास कितने पैसे हैं। मान लो अगर आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो सब कुछ आपको बैंक या फिर सरकार की तरफ से लोन नहीं मिलेगा, इसके अंदर आपके पास भी पहले से कुछ होना चाहिए। तो मान लो एग्जांपल के लिए हम यहाँ पे ये बताते हैं कि हमारे पास 4 लाख रुपए पहले से है और यहाँ पे जो हमारा रिक्वायर्ड जो हमें लोन अमाउंट की जरूरत है वो 6 लाख रुपए की जरूरत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने सारा इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया है। अब आपको यहाँ पे अपना एलिजिबिलिटी चेक करना है, जिसके लिए आप कैलकुलेट एलिजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके स्क्रीन पे दो स्कीम आ चुके हैं। पहला है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, जिसके अंदर आपको 6 लाख रुपए का लोन दिया जाएगा, लेकिन दोस्तों इसमें आपको कोई भी सब्सिडी नहीं दिया जाएगा और ये जो लोन आपको दिया जाएगा 10% के रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से दिया जाएगा और 5 साल में इस पैसे को आपको वापस करना है। एक आपको नीचे और स्कीम दिखाई देगा जिसमें आप देख सकते हो 6 लाख रुपए का लोन मिलेगा, 2.5 लाख रुपए आपका सब्सिडी मिल जाएगा, बाकी 6,090 रुपए का आपका EMI आने वाला है और 15 साल तक के लिए आपको ये लोन दिया जा रहा है, मतलब 9% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको ये लोन मिल रहा है। तो यहाँ पे आप सब कुछ एक बार लोन के बारे में चेक करेंगे। अब जैसे ही लोन की एलिजिबिलिटी यहाँ पे आप चेक कर लेते हैं, यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। तो लोन अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको लॉग इन टू अप्लाई पे क्लिक करना है। अब देखो जैसे ही आप लॉग इन टू अप्लाई पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपसे आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर पूछा जाता है, तो अपना मोबाइल नंबर आप इंटर करेंगे। ये जो कैप्चा आप देख रहे हैं, इस कैप्चा को यहाँ पे आपको फिल कर देना है। टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके आप सिंपली गेट OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही यहाँ पे कैप्चा फिल करते हो आपके सामने इनका टर्म्स एंड कंडीशन आएगा, जिसमें आपको सारा टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ना होगा, नेक्स्ट करना होगा। उसी प्रकार से सारे टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके और सिंपली इस टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके यहाँ से आप एग्री करेंगे। अब जैसे ही एग्री पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP send किया जाता है, तो अपना मोबाइल नंबर का जो OTP है वो आपको यहाँ पे फिल करना है और सबमिट OTP वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब देखो एक बार जैसे ही मोबाइल नंबर को OTP के साथ वेरीफाई कर लेते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है और यहाँ पे आप देखो एक व्यू स्कीम डिटेल्स का भी ऑप्शन आपके स्क्रीन पे आ गया है। इस स्कीम के बारे में यहाँ पे आप सब कुछ पढ़ सकते हो भाई साहब, इंट्रोडक्शन से लेके टर्म्स एंड कंडीशन तक क्या है सब कुछ इसके बारे में यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके अंदर आपकी जो भी डाउट है उसे आप यहाँ पे क्लियर कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जो भी समझना होगा आप इस पे क्लिक करके यहाँ पे समझ सकते हो। बाकी इसकी जो स्कीम की डिटेल्स है वो हम आपको वीडियो के लास्ट में समझा देंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पे आपको सब कुछ डिटेल देखने को मिल जाता है। सिंपली अब आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे अभी तक आपने जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे फिल किया है सब कुछ एक बार आपको अच्छे से चेक कर लेना और यहाँ से आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एक बार कंटिन्यू पे क्लिक करोगे अब आपको दूसरे यहाँ पे ये वेबसाइट पे रीडायरेक्ट करेगा, जहाँ पे आपको लोन के लिए KYC वगैरह फॉर्म फिल करना होगा और एक बार KYC वगैरह फॉर्म फिल करेंगे तब आपका यहाँ पे लोन का जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो यहाँ पे कंप्लीट होगा। तो बेसिकली यहाँ पे हम प्रोसीड करेंगे। अब जैसे ही प्रोसीड करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हो आपके सामने prime minister employment generation programme का एक ऑप्शन आपके स्क्रीन पे आ चुका है। तो अब हमें इस वेबसाइट के अंदर सबसे पहले स्टेप के अंदर अप्लाई फॉर न्यू यूनिट का ऑप्शन है, इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे अब हमारे सामने एक लोन के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो दोबारा से खुल चुका है और इसके अंदर दोस्तों आपको अपनी आधार कार्ड के थ्रू KYC complete करना होगा। बेसिकली आपके आधार कार्ड के थ्रू आपका नंबर लिंक होना चाहिए और यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने के लिए पूरा एक यहाँ पे बनाया गया है कि आपको एक स्टेप के अंदर दूसरे स्टेप के अंदर कैसे कैसे फॉर्म फिल करना है। आप इसको देख के यहाँ पे इस कंप्लीट फॉर्म को फिल करोगे। इसके अंदर आपसे आपकी बैंक डिटेल भी पूछी जाती है, जैसे कि देख सकते हो बैंक का नाम, IFSC code, ब्रांच, इसमें आप जो भी बैंक डिटेल दोगे इसके अंदर आपका लोन का पैसा भेजा जाएगा जब आपका एप्लीकेशन कंप्लीट होता है। उसी प्रकार से आपका एड्रेस वगैरह सब कुछ इसके अंदर भरा गया है, आपके स्क्रीन पे यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप इसको पढ़ के इस एप्लीकेशन को सक्सेसफुल यहाँ पे फिल करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे ही आप अपने एप्लीकेशन को फाइनल करेंगे आपको दस्तावेज अपलोड भी करने होंगे और एक बार जैसे ही आप ये सारा डाटा अपलोड कर देते हो आपको एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पे भी भेज दिया जाएगा। बेसिकली आप उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। अब देखो एक बार ये सारा स्टेप्स कंप्लीट करने के बाद आपको अब करना क्या होगा आप ये समझ लो। बेसिकली यहाँ पे आपका जो भी डिटेल है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर चुके हो। अब जो भी यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर मिला है, आप जो भी बैंक डिटेल दिए हो, अब आपको उस बैंक के अंदर विजिट करना होगा और जो भी यहाँ पे आप प्रूफ वगैरह दिए हो सब कुछ प्रूफ यहाँ पे आपको सबमिट करना होगा। और उसके बाद यहाँ पे जो आपका लोन रिकॉर्ड है वो बैंक को फॉरवर्ड किया जाता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है और सब कुछ चेक करने के बाद आपका लोन यहाँ पे सैंक्शन होता है। तो भाई साहब अगर हम ये कहें तो यहाँ पे थोड़ा माथा पेची है क्योंकि बहुत ज्यादा आपसे डिटेल लिया जा रहा है और बहुत सारे कागज भी आपको प्रिंट आउट कराने हैं। तो भाई साहब वैसे लोग जो निचले तबके हैं वो यहाँ पे लोन कराते कराते थक जाएंगे और यहाँ पे लोन छोड़ देते हैं। गवर्नमेंट को इसके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो नीचे वाले लोग हैं उनके लिए यहाँ पे कोई भी स्कीम लाया जाता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे इस स्कीम का जो फायदा है वो यहाँ पे नहीं उठा पाते हैं। तो यार आजकल जिनका पहुंच है वो तो एक यूनिट में आसानी से अपना काम करवा लेंगे, एक कॉल पे उनका डॉक्यूमेंट बन जाता है। लेकिन दोस्तों जो निचले तबके के लोग हैं उनको यहाँ पे ये सब कागज भरने में या फिर जमा करने में या फिर बैंक जाने में आपको पता ही है कि ग्राउंड लेवल पे इसकी क्या रियलिटी है, क्योंकि गवर्नमेंट यहाँ पे आपके लिए सुविधा लाती है लेकिन ग्राउंड रियलिटी पे ये जो है वो सक्सेस नहीं कर पाता है। तो मेरा ये ओपिनियन था, बाकी आपको मैंने सब कुछ स्टेप्स इस वीडियो के अंदर बता दिए हैं इस लोन को आपको कैसे अप्लाई करना है, क्योंकि यहाँ पे इसके ऊपर हमें कमेंट आ रहा था कि गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाला एक कैसा लोन है, कैसे हमें मिलता है। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बता दिया है। अगर अब भी आपको कोई डाउट या फिर कंफ्यूजन PMEGP loan को लेके है तो आप इस वीडियो के नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं हमारा ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.